यूएनएससी की मीटिंग में तीसरे विश्व युद्ध की आशंका के बीच सभी देश अपना पक्ष रख रहे हैं। अब मामले पर भारत ने भी अपना रुख साफ कर दिया है। भारत ने यूक्रेन में फंसे अपने बीस हजार छात्रों पर कही है बड़ी बात। भारत के प्रतिनिधि ने कहा कि कुछ भी करो, लेकिन हमें हमारे बच्चे सही सलामत चाहिए। दोस्तों, यूक्रेन को लेकर अमेरिका और रूस के बीच तनाव बढ़ता जा रहा है। इस बीच संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी कि यूएनएससी में यूक्रेन संकट को लेकर मीटिंग हुई है। इसमें अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन, रूस के राजनयिक और खासतौर पर भारत की तरफ से स्थायी प्रतिनिधि टीएस त्रिमूर्ति के अलावा यूएनएससी के सभी सदस्य देशों ने हिस्सा लिया। आपको बता दें कि ये मीटिंग अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण थी, जिसमें अमेरिका, रूस और भारत ने बड़े बयान दिए हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि भारत ने एक ऐसा प्लान बताया है जिससे ये मुद्दा सुलझाया जा सकता है। दोस्तों, जहाँ ब्लिंकन ने अपने संबोधन के दौरान रूस पर यूक्रेन पर हमले को लेकर भ्रम फैलाने का आरोप लगाया, तो वहीं रूस ने भी पलटवार करते हुए अमेरिका पर हमला बोला। इस बीच भारत ने भी दोनों पक्षों से शांति बनाए रखने की अपील की और दोनों देशों को चेता दिया कि भारत अपने बच्चों के संबंध में कोई जोखिम नहीं लेगा। यूक्रेन और रूस में जारी तनाव को लेकर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बैठक में भारत ने दोनों पक्षों को शांति से काम लेने के लिए कहा और एक ऐसा अचूक रास्ता बताया जिससे इस विश्व युद्ध के खतरे को टाला जा सके। गुरुवार यानी कि 17 फरवरी को यूक्रेन पर यूएनएससी बैठक में संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि टीएस त्रिमूर्ति ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा हासिल करने के उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए सभी पक्षों को तनाव बढ़ाने वाले किसी भी कदम से बचना चाहिए। इस मामले को हल करने के लिए शांत और रचनात्मक कूटनीति की जरूरत है। टीएस त्रिमूर्ति ने कहा कि बीस हजार से ज्यादा भारतीय छात्र और नागरिक यूक्रेन के विभिन्न हिस्सों में रहते हैं, जिसमें सीमावर्ती क्षेत्र भी शामिल है। भारतीय नागरिक की भलाई हमारे लिए प्राथमिकता है। भारत की रुचि एक ऐसे समाधान खोजने में है इस क्षेत्र में शांति और स्थिरता लेकर आए। हम गंभीर और निरंतर राजनयिक प्रयासों से स्थिति के शांतिपूर्ण समाधान के लिए अपने आह्वान को दोहराते हैं। उन्होंने अपने संबोधन में यूक्रेन और रूस में हुए मिन्स्क समझौते का भी जिक्र किया और कहा कि इस पर सभी पक्षों को मानना चाहिए। बैठक में अमेरिका ने कहा कि ये संकट इस परिषद के प्रत्येक सदस्य और दुनिया के सभी देशों को सीधे प्रभावित कर रहा है। रूस स्पष्ट रूप से दुनिया को बताए कि वो क्या करने जा रहा है। वो अपने सैनिकों को वापस बुलाए और राजनयिकों को बातचीत के लिए भेजे। वहीं रूस ने यूएनएससी में कहा कि पश्चिमी देश का एकमात्र लक्ष्य युद्ध करना है। अगर ऐसा नहीं होता तो यूक्रेन सरकार मिन्स्क समझौते को लागू करने के लिए मजबूर होती। ऐसा ना होने का मतलब साफ है कि पश्चिमी देश रूस के साथ युद्ध चाहते हैं। अब इस पर क्या बोले अमेरिका के विदेश मंत्री? दोस्तों, आपको बता दें कि अमेरिका के विदेश मंत्री ब्लिंकन ने संबोधन में कहा कि रूस ने हाल ही में शांति और सुरक्षा को लेकर खतरा पैदा किया है। हम इस संकट को राजनयिक तौर पर बातचीत कर सुलझाना चाहते हैं, लेकिन अगर रूस यूक्रेन में कदम आगे बढ़ाता है तो हम सख्त कदम उठाने के लिए तैयार हैं।
बाइडन ने कहा कि इस परिषद की मुख्य ज़िम्मेदारी शांति और सुरक्षा बनाए रखना है। मौजूदा समय में शांति और सुरक्षा के लिए सबसे बड़ा खतरा यूक्रेन की तरफ़ रूस का आक्रामक रवैया है। उन्होंने कहा कि इस संकट से यूएनएससी के सदस्य देशों पर सीधा प्रभाव पड़ेगा। इसके अलावा पूरी दुनिया के भी इससे प्रभावित होने का संकट मंडरा रहा है। उन्होंने रूस की योजना का ज़िक्र करते हुए कहा कि पुतिन पहले हमले की झूठी वजह ढूंढना चाहते हैं। वे यूक्रेन पर किसी भी भड़काऊ गतिविधि का आरोप लगाएँगे और इसे ही हमले का कारण बताएँगे। ब्लिंकन ने कहा कि रूस आज ज़रूर ऐलान कर रहा है कि वो यूक्रेन पर हमला नहीं बोलेगा, लेकिन उसे यह साबित करना होगा। रूस को अपनी टुकड़ियों और टैंकों को बैरक में भेजना चाहिए और विमानों को हैंगर में वापस बुलाना चाहिए, साथ ही अपने राजनयिकों को समझौते के लिए भेजना चाहिए। अब इस पर क्या बोले रूस के प्रतिनिधि? दोस्तों, यूएन में रूस के प्रतिनिधि ने अमेरिका और नाटो पर हमला बोलते हुए कहा कि पश्चिमी देशों का एकमात्र लक्ष्य युद्ध भड़काना है। अगर ऐसा नहीं है तो आखिर क्यों यूक्रेन की कठपुतली सरकार मिन्स्क समझौता काफ़ी पहले कर लेती, लेकिन ये मिन्स्क समझौता करने के लिए तैयार नहीं है। हम ये कह सकते हैं कि पश्चिमी देश ही रूस के साथ युद्ध भड़काना चाहते हैं। रूस ने यूक्रेन से लगे अपनी सीमा पर एक लाख से अधिक सैनिक तैनात कर रखे हैं, जिसके बाद यह अंदेशा जताया जा रहा है कि रूस की ओर से यूक्रेन पर हमला हो सकता है। हालाँकि रूस लगातार इस बात से इनकार कर रहा है कि उसका यूक्रेन पर आक्रमण करने की कोई योजना नहीं है। दोस्तों, आपको बता दें कि रूस की ओर से यूक्रेन के नाटो में शामिल होने की बात पर नाराज़गी जताई जा रही है। रूस की ओर से अमेरिका और दूसरे देशों पर यूक्रेन या किसी भी पूर्व सोवियत देशों को नाटो में शामिल न किए जाने के लिए कहा जा रहा है। यूक्रेन और रूस के बीच संघर्ष खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। दोनों देशों के बीच की तनातनी ने दुनिया को चिंता में डाल दिया है। दोनों देशों के बीच तीसरे विश्व युद्ध होने की संभावना से सभी परेशान हैं। हाल ही में रूस ने अपनी सैन्य ताकत को बढ़ाते हुए सीमा पर सात हज़ार जवान बॉर्डर पर तैनात किए हैं। इस बात का दावा खुद अमेरिका ने किया है। संयुक्त राज्य अमेरिका ने गुरुवार को कहा कि रूस यूक्रेन के खिलाफ बड़े पैमाने पर सैन्य हमले को अंजाम देने के कगार पर है। तो आइए दोस्तों, अब जानते हैं कि आखिर क्या चल रहा है इस समय रूस यूक्रेन की सीमा पर। दोस्तों, अमेरिकी खुफिया अधिकारियों ने बीते सप्ताह आशंका जताई थी कि रूस यूक्रेनी सीमा पर एक लाख पचहत्तर हज़ार जवानों की तैनाती करने जा रहा है और उनमें से आधे विभिन्न जगहों पर तैनात कर दिए गए हैं और 2022 की शुरुआत में रूस हमला कर सकता है। यूक्रेन ने शिकायत की थी कि रूस ने उसकी सीमा से कुछ ही दूरी पर नब्बे हज़ार सैनिकों की तैनाती कर दी है। यूक्रेन के रक्षा मंत्रालय का कहना है कि रूस की इकतालीसवीं आर्मी की यूनिट रूस के येलनया शहर के नज़दीक है। यूक्रेन की उत्तरी सीमा से ये शहर सिर्फ़ 260 किलोमीटर दूर है। खुफिया रिपोर्टों से पता चला है कि कम से कम नब्बे हज़ार रूसी सैनिक भारी तोपखाने और टैंकों के साथ यूक्रेन की सीमा के नज़दीक तैनात हैं।
मिरर की रिपोर्ट के मुताबिक अगले साल की शुरुआत में यह संख्या बढ़कर एक लाख पिचहत्तर हजार हो सकती है। ब्रिटिश सशस्त्र बलों के रक्षा स्टाफ के नए प्रमुख एडमिरल सर टोनी रडाकिन ने कहा कि रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध दूसरे विश्व युद्ध के बाद से पिचहत्तर से अधिक वर्षों के लिए यूरोप में सबसे बड़ी लड़ाई हो सकती है। यूक्रेन ये मानकर चल रहा है कि 16 फरवरी को रूस उस पर बम बरसाना शुरू कर देगा। खुद ये बात यूक्रेन के राष्ट्रपति ने फेसबुक पर बताई, लेकिन युद्ध की तारीख आ जाने के बीच ही रूस ने अचानक यूक्रेन बॉर्डर से अपने कई टैंक और सैनिकों की कुछ टुकड़ी पीछे करने का दावा किया। रशियन आर्मी के अधिकारियों के मुताबिक यूक्रेन सीमा पर तैनात दक्षिणी और पश्चिमी डिस्ट्रिक्ट की सैन्य टुकड़ी अपने अपने अड्डों की तरफ लौट रही है। रूस के रक्षा मंत्रालय का कहना है कि इन सैनिकों ने युद्ध अभ्यास और ट्रेनिंग एक्टिविटी पूरी कर ली है। इसके बाद ये अपने बैरकों में लौट रहे हैं। हालाँकि रूसी टैंक और सैनिकों की वापसी की तस्वीरों पर यूक्रेन को भरोसा नहीं है। यूक्रेन ने कहा कि जब तक सेनाएँ पूरी तरीके से हट नहीं जाती, वो रूस का भरोसा नहीं करेंगे। तो दोस्तों, अब ऐसे में आपको क्या लगता है, क्या ये बातें आपको पहले से पता थी? अगर नहीं तो इनमें से कौन सी बात आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी? तो दोस्तों, हमारे इस वीडियो में हमने आपको बहुत सी बातें बताने की कोशिश की। अगर आपको हमारी ये कोशिश अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें इस वीडियो को और इसी तरह की और जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ, हम जल्द से जल्द फिर मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।